कन्या राश्य वालों आप सभी को एक बड़ी सच्चाई से सामना होने वाला है दोस्तों, सच्चाई सुनकर आपका भी होश उड़ जाएंगे लेकिन आप सभी को बता दे यह घटना आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा क्योंकि भगवान श्री राम जी ने दे दिया है सबसे बड़ा संकेत अब आप सभी के जीवनकाल में कल से बहुत बड़ा चमतकार होने वाला है आप दुश्मन को अपने पैरों के नीचे को चल देंगे लेकिन आपको बस इस वीडियो को अंत तक ध्यान देखना होगा जो दुश्मन आपको जेल भेजना चाहता है जो दुश्मन आपको जूठे आरोप में फसाना चाहता है सब लोग आपके सामने हाथ जोडने लगेंगे लेकिन उनके लिए आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना होगा जो बात हम आपको आज के इस वीडियो में बताने वाले है वीडियो के मध्य मध्य में ऐसी ऐसी जानकारी है जिनके बारे में आप सभी को पता होना बहुत ज्यादा आवश्यक है दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं। सर्व प्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा। और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हरदय भाव से जै मातादी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीरवाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा, दुनिया वालों की बोलती बंद हो जाएगी मित्रों, अब दुश्मन के घर में खून की नदियां बहने वाली हैं, क्योंकि दुश्मन को पापों का सज मिलने वाला है। ज्योतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखरी तक आपको देखना होगा। तीन विचित्र घटना दुश्मन के साथ होने वाला है और आपको बहुत बड़ी खुश्खबरी मिलने वाला है। क्योंकि मित्रों आपके ऊपर यह एक देवता महर्बान हो चुका है। मित्रों आपको बता दें यह एक देवता आपके घर में आते रहता है। तो मित्रों आखिरी है, देवता कौन है, क्यों? यह देवता आपके घर में आते जाते रहता है। यह देवता आपसे क्या चाहता है? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताएंगे। मित्रों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ा सुनामी आने वाला है। आखिर आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा भयानक घटना होने वाला है, कौन-कौन से चमतकार आपके जीवन में होने वाला है। उसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जयोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जयोतिश कार्यक्रम को लाइक जरूर कर दें साथ ही मित्रों इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी व्यक्ति भगवान भोलेनात का सच्चे भक्त इस ज्योतिश कार्यक्रम को देख रहे हैं, वे सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें महादेव जी के आशीरवाद से आपका हर एक सपना पूरा हो जाएगा मित्रों, आपको बता दे दो, बड़ी शक्ती कल आपके घर आ रहे हैं, जी हाँ मित्रों, कल दो बड़ी शक्ती आपके घर में प्रवेश करने वाली है, मित्रों यह दोनों शक्ती मिलकर आपको धन से मा और भयानक खुश खबरी आपको मिलने वाला है क्योंकि यह दोनों शक्तियां आपके उपर महरबान हो चुकी हैं। इस स्त्री का दामन कभी मत छोड़ना। अगले 24 घंटे के अंदर एक स्त्री आपके जीवन में आने वाली है। प्लम चल रहा है तो वह सभी समस्या में खत्म हो जाएगी। अगले 24 घंटे के अंदर भगवान कुबेर महाराज जी आपका कुंडली में विराजमान रहेंगे। इसलिए मित्रों अगले 24 घंटे का समय आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगले 24 घंटे का समय आपके लिए सबसे शुब समय साबित होने वाला है। मित्रों आपको बता दें यह एक कीमती चीज आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। क्योंकि मित्रों खुद बजरंग बली का आदेश आ चुका है। बजरंग बली ने यह आदेश भेजा है कि अगले 24 घंटे के अंदर यह एक कीमती चीज आपको मिलना चाहिए। इसलिए मित्रों यह कीमती चीज हर हाल में आपको मिलकर रहेगा और आपका जिंदगी बदल जाएगा। आप रंग से राजा बन जाएंगे। यूं कहें तो अब आप करोड़ पती बनने वाले हैं। इसलिए मित्रों जियोतिश कार्यक्रम की शुरुआत में हमने आपसे कहा था कि पूरे 100 किलो मिठाई बांटना पड़ेगा। क्योंकि मित्रों, जब किसी व्यक्ती को अचानक इतनी बड़ी खुश खबरी मिलता है, तो वह व्यक्ती खुशी से पूरे गांव मोहले में मिठाई बांटता है। आपके आँखों के सामने बहुत बड़ा बड़ा कांड होगा, अब दुश्मन का सर्वनाश होगा, दुश्मन को अब कोई नहीं बचा सकता है, दुश्मन का खेल खत्म होने वाला है। बहुत बड़ा कांड होने वाला है, सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। जी हां मित्रों, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं, सुनकर आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा, इतना बड़ा और भयंकर तबाही मचाने वाला है। मित्रों आपको बता दें, अचानक आपको 440 वोल्ट का जटका लगेगा। मित्रों, आपको अपनी आँखों पर यकीन नहीं होगा, इतना बड़ा घटना घटित होगा, और यह घटना आपका आँखों के सामने होने वाला है। आप अपने आँखों से इस घटना को देखेंगे। मित्रों, सिर्फ 24 घंटे के अंदर यह सब होने वाला है। इसलिए जोतिश कार्यक्रम को बिल्कुल भी स्किप मत करना मित्रों। ग्रह गोच से सीधा संकेत मिल रहा है कि अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ जो होने वाला है, उसे जिंदगी भर आप भूल नहीं पाओगे। क्योंकि मित्रों कल युग में पहली बार इतना बड़ा और भयानक अनर्थ होने वाला है। ऐसा भयानक घटना अभी तक नहीं हुआ था, जो भयानक घटना आपके साथ घटित होने वाला है। मित्रों, आपको बता दें, पाप का घड़ा भर चुका है और आप जो कर्म किये हैं उसका भी हिसाब हो चुका है और इसी लिए अब आपको पाप और पुन्य का फल मिलने वाला है। मित्रों, ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पिछले समय अवधी में, पिछले जन्म में आप बहुत सारे पुन्य का काम किये हैं, जिसका परिणाम स्वरूप इस जीवन काल में आपको मिलने वाला है। आप पास धन दौलत रुपया पैसा किसी भी चीज की कमी नहीं होगा, आप जो कुछ भी हासिल करना चाहेंगे, वह चीज आप हासिल कर लेंगे। अपने जीवन में बहुत ज्यादा कठिनाईयों का भी सामना किये, लेकिन अब समय बदल चुका है, अब आप राजाओं जैसा जीवन जीने वाले हैं। यह मैं आपको गारंटी देता हूँ मित्रों, आपको जानकर बहुत हैरानी होगा कि आपके उपर एक साथ ग्यारह देवी देवता महरबान हो चुके हैं। मित्रों, ग्यारह देवी देवताओं का आशीरवाद आपके उपर पड़ चुका है। इसलिए आपका कुंडली में कुछ ऐसा बदलाव होने वाला है कि आप अपने महले का सबसे अमीर इंसान बन जाओगे। आप अपने महले का सबसे शक्तिशाली इंसान बन जाओगे। बस आपको जोतिश कार्यक्रम शुरू से लेकर आखिरी तक देखना है। यह जोतिश कार्यक्रम नहीं, आपके लिए वर्दान है मित्रों। चारों तरफ से आपको खुशखबरी का कॉल आएगा मित्रों। जिस चीज के लिए आप सालों से तड़प रहे हैं, वह चीज आ प्रावधानी आपको बरतनी होगी जो आगे जियोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। साथ ही मित्रों, आपको यह दो गलती भूल से भी नहीं करना है, जो आगे इस जियोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। तो मित्रों, आखिर ऐसी कौन सी गलती है जो आपको नहीं करना है, ऐसी कौन सी बातें हैं, जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, आए इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने का प्रयास करते हैं। मित्रों, जैसे कि हम सभी को पता है कि जीवन में हम लोग जितना अच्छा काम करेंगे, जितना पुन्य का काम करेंगे, उतना ही ज्यादा हमारे जीवन में खुश हाली आएगी, और जितना ज्यादा हम लोग गलत काम करेंगे, उतना ही ज्यादा हम लोगों को दुख और कष् यह सब जानते हुए भी हम लोग दैनिक जीवन में बहुत सारी गलतियां करते हैं। जैसे कि मित्रों यह बात सब को पता है कि मीट मचली का सेवन नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में मीट मचली का सेवन करने से मना किया गया है लेकिन फिर भी लोग मीट मचली का सेवन करते हैं जो कि बहुत गलत है कुछ लोग मित्रों शराब पीकर भगवान के मंदिर चले जाते हैं कुछ लोग मीट मचली का भी सेवन करके मंदिर चले जाते हैं जबकि मित्रों ऐसा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में इसके बारे में साफ शब्दों में लिखा गया है कि मीट मचली का सेवन करके मंदिर कभी भी प्रवेश नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति ऐसा करता है उनके जीवन में बहुत सारी परेशानियां आने लगता है। इसलिए मित्रों मीट मचली का कभी भी सेवन मत करना। मित्रों मैं आपको गारंटी देता हूँ। आपका जीवन में बदलाव होना शुरू हो जायेगा। आपका जीवन में परवर्तन होने लगेगा और धीरे-धीरे आप काम्याबी की ओर आगे बढ़ने लगेंगे। मित्रों, आपकी जीवन की सारी परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ। मित्रों, आपको बता दें, आपका नाम का पर्चा निकल चुका है और एक साथ आपका नाम का तीन पर्चा निकला है। जिसे देखकर बागेश्वर बाबा खुद हैरान है कि आखिर एक साथ एक इनसान का तीन पर्चा कैसे निकल सकता है और इन तीनों पर्चे में जो लिखा हुआ निकला है उसके बारे में आप सुनेंगे तो आपको बहुत बड़ा जटका लगेगा मित्रों आपको बता दें इस पर्चे में निकला है आपका परिवार आपकी मृत्यू आपके साथ होने वाला दुरगटना ये सारी चीजें इस तीनों पर्चे में निकला है मित्रों आपको बता दे अगले 24 गंटे के अंदर आपके साथ जो बड़ी घटना होने वाला है उसे सुनकर आपका दोनों आखों से आंसु बहेगा मित्रों ये सब बढ़कर मैं आपको बिल्कुल भी डरा नहीं रहा हूं बलकि मैं आपको समय रहते सावधान कर रहा हूं समय रहते आपको सतर्क कर रहा हूं ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो इसलिए मित्रों पूरा ज्योतिश कार्यक्रम आखिरी तक देखना जोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी मिस मत करना वरना मित्रों बहुत बड़ा परेशानी में आप फंस जाएंगे मित्रों अगले 24 घंटे का समय आपके लिए बहुत खतरनाक समय है अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ी बड़ी घटना है होने वाला है अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ कुछ ऐसा भी घटना होने वाला है जिससे आपका जान भी जा सकता है इसलिए मित्रों अगले 24 घंटे तक आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना होगा नहीं तो मित्रों आपका मृत्यु निश्चित है आपको कोई नहीं बचा पाएगा और आपका पूरा परिवार बरबाद हो जाएगा इसलिए मित्रों अगर आप अपना परिवार का सलामती चाहते हैं अपना जान का रक्षा करना चाहते हैं तो इस जियोतिश कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना और यह दो गलती भूल से भी मत करना जो आगे इस जियोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं अगर यह दो गलतियां अगले 24 घंटे के अंदर आप करते हैं तो आपका जिन्दगी पूरी तरह से बरबाद हो जाएगा आपका जिन्दगी मिट्टी में मिल जाएगा तो मित्रों, अगले 24 घंटे तक आपको कौन-कौन सी गलती नहीं करना है कौन-कौन सी बातों का विशेश ध्यान रखना है इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से इस जियोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं साथ ही मित्रों, आपको यह भी इस जियोतिश कार्यक्रम के माध्यम से बताने वाले हैं कि अगले 24 घंटे का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है अगले 24 घंटे तक आपका दैनिक जीवन में कौन-कौन सा परिवर्तन देखने को मिलेगा आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा शादी शुदा लोगों के लिए प्रेमी जोडों के लिए जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए अगले 24 घंटे का समय कैसा रहने वाला है इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आप आपको बताने वाले हैं इसलिए मित्रों जोतिश कार्यकरम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना मित्रों सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे बालाजी महराज के आशीरवाद से आपके साथ कुछ बड़ा चमतकार भी होने वाला है ऐसा संकेत आपके लिए मिल चुका है इसलिए मित्रों अगले 24 घंटे का समय आपके लिए खुशियों का समय रहने वाला है बालाजी महराज के आशीरवाद से आपका जीवन में चार चांद लगने वाला है जी, हेलो मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं आपको सिर्फ यह दो गलतियां करने से बचना होगा, फिर देखना बालाजी महराज के कृपा से आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा आपका जीवन में खुशियों का कमल खिल उठेगा आपका जीवन स्वर्ग से भी सुन्दर हो जाएगा इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ मित्रों भगवान के घर देर होता है परंतु अंधेर नहीं और जब भगवान किसी व्यक्ती पर महरबान होता है तो उसे चपपर फाड़ के खुशियां देता है और ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है अब आपका घर धन दौलत से भर जाएगा आपके घर में किसी भी चीज की कमी नहीं होगा बस आपको अगले 24 घंटे तक ये दो गलतियां करने से बचाना है अगर आप मांस मदिरा का सेवन करते हैं और यह बात आपको अच्छे से पता होगा। बजरंग बली को यह सब बिलकुल भी पसंद नहीं है। जिस घर में मान्स मदिरा का सेवन होता है, उस घर में बजरंग बली कभी नहीं जाते हैं, और उनका जीवन में कभी भी बदलाव लेकर नहीं आते हैं। कभी भी उनके जीवन में चमतकार नहीं करते हैं। इसलिए मित्रों, अगर आप मांस मदिरा का सेवन करते हैं, तो अगले 24 घंटे तक मांस मदिरा का सेवन ना करें। दूसरा गलती जो आपको नहीं करना है मित्रों, अगले 24 घंटे के अंदर आपके द्वार पर एक साधू महात्मा का रूप लेकर आपके घर देवों का देव महादेव जी आने वाले हैं। अगर आप यह दो गलतियां नहीं करते हैं तो आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अगले 24 घंटे में बहुत बड़ा भयंकर कांड होने वाला है। मित्रों सिर्फ 24 घंटे में बहुत बड़ा बवाल मचाने वाला है। क्योंकि मित्रों भगवान शनिदेव महाराज का गुस्सा फूर चुका है। इसलिए मित्रों अब भगवान शनिदेव महाराज के आशीरवात से कुछ ऐसा बड़ा घटना होने वाला है जिसके बारे में आप कभी कलपना भी नहीं की होंगे। मित्रों आपको बता दें राहु केतू अब आपके लिए बहुत बड़ा मुसीबत खड़ा कर सकता है। मित्रों आपको बता दें अगर आज इन तीनों ग्रहों से आप सावधान नहीं रख तो जिंदगी भर आपको रोना पड़ेगा। मेरे प्यारे मित्रों अगले 24 घंटे के अंदर एक बहुत बड़ा जूट से परदा उठने वाला है जो आज इस ज्योतिश कारेक्रम के माध्यम से आपको बताने वाले हैं मित्रों। यह जूट आपका भी आँखें खोल के रख देगा। आपका शरीर कापने लगेगा। आज का ज्योतिश कारेक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण है। इस ज्योतिश कारेक्रम के माध्यम से एक-एक सच्चाई विस्तार से आपको बताने वाले हैं। साथ ही मित्रों आपको कुछ सावधानी भी बताएंगे, एक-दो उपाय भी बताएंगे। इसलिए मित्रों, ज्योतिश कारेक्रम को बिलकुल भी स्किप मत करना, ज्योतिश कारेक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना, आज का ज्योतिश कारेक्रम बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। मित्रों, गीता पर हाथ रख कर कहता हूँ, अगर आज की यह घटना सच नहीं हुई, तो 18 करोड का इनाम दूँगा। मित्रों, आपको बता दें, आपका कुंडली का ग्रह स्थिती देखने के बाद यह पता चला है कि अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ तीन बड़ा और भयानक घटना होने वाला है। जी हां मित्रों, 24 घंटे के अंदर तीन बड़ी घटनाओं से आपको सामना करना होगा, इसलिए मित्रों, समय रहते सावधान हो जाईए, वरना मित्रों, आपके साथ साथ आपका परिवार को भी यह घटना ले डूबेगा। मित्रों, मुझे पता है आप अपने जीवन में बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना कर रहे हैं। लेकिन फिर भी मित्रों, आप भगवान पर विश्वास बना कर रखे हैं कि आज नहीं तो कल मेरा भी जीवन में खुशहाली आएगी। भगवान के आशीरवाद से मेरा भी जीवन में बदलाव होगा। ऐसा आप आस लगाए बैठे हैं। तो मित्रों आपको बता दें। आपका जीवन में बदलाव तो होगा, लेकिन उससे पहले आपको इन तीन बड़ी घटनाओं से सामना करना पड़ेगा। जी हां मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपके जीवन में यह तीन बड़ी घटनाओं होने वाला है। इन तीनों बड़ी घटनाओं से आपको सामना करना होगा। नहीं उठाना है। भगवान पर अंगुली नहीं उठाने का मतलब यह है कि आपको ऐसा बिलकुल भी नहीं कहना है। भगवान के आशीरवाद से आपके साथ सब क dough अच्छा होगा। मित्रों जयोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जयोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जयोतिश कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से बिना संकोच किये हर हर महादेव जय बाबा भोले नात अवश्य लिखें बाबा भोले नात का विशेश कृपा आपके एवं आपके पूरे परिवार के उपर हमेशा बना रहेगा मित्रों आपको बतादा अगले 24 घंटे के अंदर एक बड़ी खुश्खबरी भी आपको मिलने वाला है यह खुश्खबरी सब को चौका देगी इतनी बड़ी खुश्खबरी 24 गंटे के अंदर आपको मिलने वाला है मित्रों आपको बता दें यह खुश्खबरी धन की देवी माता लक्षमी की कृपा से आपको प्राप्त होने वाला है धन की देवी माता एक जटके में खत्म कर देगा जी हां मित्रों यह कीमती चीज इतना महत्वपूर्ण और पावर्फुल है इसी लिए मित्रों इस कीमती चीज के बारे में किसी को कुछ मत बताना इस कीमती चीज को हमेशा छुपा कर रखना यह कीम्ती चीज आपका जीवन बदल कर रख देगा मित्रों आपको बता दे धन की देवी माता लक्ष्मी की क्रिपा से आपको एक छोटा डायमंड का टुकडा मिलेगा जिसे हम लोग हीरा भी बोलते हैं मित्रों यह एक डायमंड का टुकडा आपका जिंदगी बदल कर रख देगा क्योंकि मित्रों यह डायमंड पूरे 18 करोड का है इसलिए मित्रों अब आपका जीवन पहले जैसा बिलकुल भी नहीं रहेगा धन की देवी माता, लक्षमी की कृपा से आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुन्दर हो जाएगा इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं मित्रों अगर यह भविश्यवानी कोई गलत साबित कर देगा तो उसी में 30 लाख का इनाम दूँगा यह मैं आज इस ज्योतिश कार्यक्रम के माध्यम से घोशना करता हूं मित्रों, आपको बता दे आपका कुंडली में बहुत बड़ा भयंकर योग का निर्माण हो चुका है इसलिए मित्रों, अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा बवाल होने वाला है सुनकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे सुनकर आप खुशी से नाचने लगेंगे जी हां मित्रों, इतनी बड़ी और भयंकर खुश्खबरी आपको मिलने वाला है मित्रों, कल युग में पहली बार ऐसा बड़ा चमतकार होने जा रहा है मित्रों आपको बता दें अब आपको हर वह चीज मिलाने वाला है जिसके लिए आप सालों से तड़प रहे थे जिसके लिए आप सालों से इंतजार कर रहे थे वह सारी चीजें अब आपको एक जटके में प्राप्त होने वाला है मित्रों आपको बता दें जिस चीज की आप कभी कलपना भी नहीं किये होंगे वह चीज भी अब आपको मिलने वाला है क्योंकि मित्रों सितारे ग्रह गोचर आपके पक्ष में बना हुआ है साथ ही मित्रों मंगल ग्रह का भी आपको भरपूर साथ मिल रहा है और जब किसी व्यक्ति को इन ग्रहों का सा तो वह व्यक्ति दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करता है और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है। मित्रों आपको बता दें, अब जो समय का निर्माण आपके लिए हुआ है, ऐसा समय का निर्माण अगले 10 साल तक नहीं होगा। इसलिए मित्रों इस समय को बरबाद मत करना मित्रों, आपको बता दें, अगर आप इस समय का सही से उपयोग कर लेंगे तो आपका पूरा जिंदगी बदल जाएगा। मित्रों, आपको बतादा, आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा दुख तकलीव जहले हैं, बहुत ज्यादा परेशानी जहले हैं, लेकिन मित्रों, अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मित्रों, वक्त औ बार बार नहीं बनता है, इसलिए जोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी मिसमत करना और पूरा जोतिश कार्यक्रम आखिरी तक देखना देखना। मित्रों, आज रात आपके घर आंगन में एक अद्भुत शक्ति का चरण है, पढ़ने वाला है। जिहां मित्रों, एक अद्भुत शक्ति आपके घर में प्रवेश करने वाली है और आपके घर की सारी समस्याएं खत्म करने वाली हैं, तो मित्रों, आखिर यह अद्भुत शक्ति कौन है और किस रूप में यह अद्भुत शक्ति आपके घर में प्रवेश करने वाली है, इसक ज्योतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। जोजाना आपके लिए राशिफल तयार करने में हमारी टीम को काफी ज्यादा मेहनत करना पड़ा है। उसके बाद आपके लिए इतना खसरा महत्वपूर्ण जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेकर आते हैं जो कि सभी जानकारियां बिलकुल मुफ्त होता है। इतना बात करते हैं। अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा बदलाव होने वाला है मित्रों। आपका जीवन में अब जो बड़ा बदलाव होगा सुनकर आप खुशी से उचल पड़ेंगे। बस अगले 24 घंटे तक यह कुछ महत्वपूर्ण बातों को ध्यान में रखना है। इस ज्योतिश कार्यक्रम को शान्ती और ध्यान से देखें। यह समय शान्ती का है क्योंकि एक बड़ी खुश्खबरी आपकी राह देख रही है। इस ज्योतिश कार्यक्रम को अंत तक देखने से आपकी टूटी-फूटी किस्मत चमकने लगेगी और आपका दुर्भाग् में बदल सकते हैं। अगर आप इस ज्योतिश कार्यक्रम को पूरा देखेंगे तो आपको हर सुख मिलने की संभावना है। इससे आपके सभी दुख दर्द और कर्ज खत्म हो सकते हैं। बाबाकाशी, विश्वनाथ जी की कृपा से आपकी जिन्दगी में महत्व पूर्ण बदलाव आने वाले हैं। हमने इस ज्योतिश कार्यक्रम को ग्रिह गोचर के आधार पर तैयार किया है और यह 110 पर सटीक भविश्यवानी प्रदान करेगी। कृपया ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। लिखना ना भूले। मातारानी के आशीरवात से आपके जीवन में बड़े बदलाव होंगे और आपकी समस्याओं का समाधान होगा। भगवान के इशारों पर चलना मुश्किल हो सकता है। लेकिन जो लोग ईश्वर के मार्ग पर चलते हैं, उनका भाग्य बदल जाता है। भगवान स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि इनसान अपने अनुसार केवल वही करता है जो उसे पसंद है। लेकिन वास्तव में जो होता है वह मेरे इरादे से ही होता है। इसलिए अगर आप मेरे अनुसार चलेंगे तो वही होगा जो आप चाहते हैं। चाहे आपकी परेशानी कितनी भी बड़ी हो, भगवान उसे चुट्कियों में समाप्ट कर सकते हैं और समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। यही भगवान की कृपा और लीला है और अब यह कृपा आपके उपर पढ़ने वाली है। यदि आप पुराने कर्ज और समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं और अपनी किस्मत को चमकाना चाहते हैं तो इस जियोतिश कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखें इस जियोतिश कार्यक्रम में मैं आपको बताऊंगा कि भगवान आपकी सुन क्यों नहीं है और जब भगवान आपकी नहीं सुनते तो आप क्या करें ताकि आपकी समस्याएं समाप्त हो जाएं और आपकी किस्मत चमकने लगे जियोतिश कार्यक्रम के अंत तक देखने से आपके जीवन में महत्व पूर्ण बदलाव आएंगे आपको सोचने समझने की शक्ति मिलेगी और भगवान की कृपा से आपको सभी सुख मिलेंगे एक दिन और रात मिलाकर 24 घंटे होते हैं और इन में एक ऐसा समय आता है जब ब्रमांड के सभी दरवाजे खुल जाते हैं उस समय विशेश उपाय करने से आपकी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं और सभी देवता आपकी समस्याओं का समाधान करने में लग जाते हैं इस वि उपाय को करके अपने जीवन में बदलाव लाया है आपकी समस्याओं के समाधान के लिए बताये गए उपाय को अपना कर आप भी अपने जीवन को सफल बना सकते हैं जिन जिन लोगों ने मेरे द्वारा बताये गए उपायों को अपनाया है वे खुद मेरे पास आकर कह और अपने जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं, तो इस जोतिश कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें। इससे आपकी किस्मत चमक जाएगी और आपकी सोई किस्मत जाग जाएगी। जोतिश कार्यक्रम में अंत तक बने रहने से ही आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और फिर हथेलियों के तलवे देखें। दो पहले धर्ती माता को प्रणाम करें, फिर भगवान सूर्य देवता का स्मरण करें। हर रविवार सुबह सूर्य देवता को उगते, सूर्य के समय तांबे के लो से जल अर्पित करें। चार ध्यान रखें कि जल में लाल फूल डाले या लाल फूल नहीं होने पर कच्चा चावल भी डाले। भगवान सूर्य देवता को खाली जल नहीं अर्पित करना चाहिए। इस प्रक्रिया को लगातार पांच से साथ रविवार तक करें। इस उपाय से धीरे धीरे आपके जीवन में सुधार आएगा और समस्याएं दूर होने लगेंगी। आगामी 24 घंटे में आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव आने वाला है। यह बदलाव इतना महत्वपूर्ण होगा कि आपको अपने पूरे मोहले में मिठाई बांटने का मन करेगा। ग्रिह गोचर में होने वाले इस बदलाव के कारण आपकी किस्मत में अद्वितीय सुधार आएगा। इस खुशखबरी के बाद आप भगवान को धन्यवात कहेंगे। अंदर ही अंदर आपको एहसास होगा कि आपकी किस्मत भी अच्छी थी लेकिन आपने बेवजह उसे दोश दिया। भगवान ने सबको विशेश बनाया है लेकिन चमक वही है जो मेहनत करता है। ईश्वर ने सभी को एक अनोखा टैलेंट दिया है लेकिन कुछ लोग इसका सही उपयोग कर पाते हैं जबकि कुछ लोग भावनाओं में खो जाते हैं। अगर आपको सोने की तरह चमकना है त तब तक पत्थर भी भगवान नहीं बनता। आपकी मेहनत अब रंग लाने वाली है। अगले 24 घंटे में आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन होने वाला है जिससे आपके आस पडोस के लोग आपकी तारीफ करेंगे। हमने आपके राशिफल को तयार करते समय ग्रह पतिश कार्यक्रम को बहुत मेहनत से तयार करते हैं। इसलिए कृपया एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय मातादी और हर हर महादेव जरूर लिखें। जिससे ईश्वर का आशीरवाद आपके परिवार पर हमेशा बना रहे। आईए जानते हैं। अगले 24 गंटे में आपको कौन-कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। भगवान शनिदेव के अनुसार आपको कई स्रोतों से धनलाब होगा। सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि आपके घर में किसी नन्हे महमान की किलकारी सुनाई दे सकती है जिससे आप खुशी से मिठाई बाटने लगेंगे। यदि आप जमीन या प्रॉपर्टी के लेंदेन में हैं तो आपको लाब हो सकता है। व्यापारियों के लिए भी यह समय अच्छा है। रोजगार की तलाश कर रहे लोगों को भी अच्छी नौकरी मिल सकती है। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार प्रयास करने वालों की कभी हार नहीं होती। उनकी जीत या तो सीख होती है और दोनों ही आपके जीवन में बहुत महत्युपूर्ण है। भगवान कहते हैं कि इनसान मकान बदलता है, कपड़े बदलता है और संबंध बदलता है लेकिन वह अपनी स्वभाव नहीं बदलत अगर आप अपना स्वभाव नहीं बदलेंगे तो आप अपने जीवन में खुश नहीं रह पाएंगे। समय का महत्व समझ में आएगा और आप जान पाएंगे कि किस समय पर कौन से कार्यकर ना आपके लिए फाइदे मंद होगा। अगर आप समय की कद्र नहीं करेंगे तो समय आपसे बदला लेगा, अभी भी समय है। इसे व्यर्थ ना गमवाएं और इसका सही उपयोग बड़े बड़े लोग भी मात खा जाते हैं। गरीब के घर का भूखा बच्चा भी सबको चोर लगता है और अमीर के घर का कववा भी मोर जैसा नजर आता है। समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में जैमाता दी जरूर लिखें।